दोस्तों आपका स्वागत है Lotus Pregnancy Care में फाइदा पहुचता है इसके बारे में आज हम इस विडियो में जानेंगे नवजात बच्चों में Immunity कम होती है जो कि उन्हें सिर्फ मा का दूद यानि स्थनपान से ही मिलती है मा के स्थन से पहली बार निकलने वाला दूद गाढ़ा पीले रंकाद्रव होता है जिसे कोलोस्ट्रोम कहते हैं इसे शिशु को जरूर पिलाए इससे शिशु को संक्रमन से बचने और उसकी प्रतिरोधक्षमता को बश्पूत करने में मदद मिलती है मा का दूद शिशु के लिए सुपाच्य होता है इससे बच्चो पर चरथ भी नहीं चरती है संपान से जीवन के बाथ के चरणों में रक्त कैंसर मधुमेह और उच्चरक्त चाप का खत्रा भी कम हो जाता है मा के दूद का बच्चों के दिमाग के विकास में महत्वपूर्ण योगदान होता है इससे बच्चों की बहुत आत्मक रिष्टा मजबूत होता है मा का दूद शिशु को उसकी तापमान में मिलता है जो उसका शरीर का है इससे शिशु को सर्दी नहीं लगती है एक महिने से एक साल की उम्र में शिशु में अचानक रुत्यू सवलक्षन का खत्रा रहता है मा का दूद शिशु को इससे ब पहले अत्वाबाद में स्तनपान कराया जाता है उनमें तकलीफ के कम लक्षन पाया जाते हैं स्तनपान कराने से मां को गर्भवस्ता के बाद होने वाली शिकायतों से मुक्ति मिल जाती है इससे तनाव कम होता है और प्रसव के बाद होने वाले रख्तस्त्राव पर नियंत्र पाया जा शकता है इससे मातावको स्थन यागर्भाशय के कैंसर का खत्रा काफी हद तक कम हो जाता है इसके साथ ही स्थनपान एक प्राकृतिक गर्भनिरोधक है खुन की कमी से होने वाले रोग जैसे कि ऐनिमिया का खत्रा इससे कम होता है माँ और शिशू के वजन को कम करने और मोटा पे से बचाने में मदद करता है सनपान कराने वाली माताओं को स्तन या गरभाशय के कैंसर का खत्रा भी कम होता है तो अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे विडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीशिए और देखते रहे ये लोटस प्रेगनेंसी केर